अपने वेक्सिनेशन को बुक कर सकते हैं उसका जो स्लॉट है वो घर बैठे मतलब एक अपॉइंट्मेंट ले सकते हैं कि कब हम अपनी वेक्सिनेशन को करवाएं तो वेल यहाँ पर आज में सिखाने बाला हूँ कि आप फस्जोस के लिए यहाँ पर रेजिश्टेशन किस तरीके से करेंगे तो रेजिश्टेशन करना बहुत जादा आसान है वीडियो से जुड़े रहिए और देखते रहिए इस अमेजिन चीज़ को तो देखे सबसे पहल आप उन्टर्णेट ब्राउजर ऊपन कर लेना है इंटरनेट ब्राउजर ऊपन करने के बाद उसके बाद आपको सर्ज बार में टाइप करना है कोविन तो आप जैसे आप कोविन लिखेंगे तो यह आपके सामने एक website open होगी जिसका नाम है कोविन और आपको उस website पर click कर देना है then click करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीकी का interface open होगा अब आपको extra चीजों पर ध्यान नहीं देना है आपको केवल क्या करना है आपको जाना है register sign in पर click करने के बाद आपको यहाँ पर डालना है कोई भी एक mobile number आपके पास जो मोबाइल नंबर है आप यहाँ पर एड कर दीजे वर कंडिशन यह है उस मोबाइल नंबर पर एक OTP जरूर जाएगा जब भी आप इस वेबसाइट पर आएंगे आपके लिए तो यहाँ पर में मोबाइल नंबर दे रहाए उस मोबाइल नंबर को दिरेंगे बाद मैं यहाँ पर OTP एड करूँगा तो मैं मॉबाइल नमबर लिख रहा हूं जैनि अब देखिए यहां से मैंने नंबर डाल दिया और यहां से मैं इनको करना है get OTP अब get OTP भी जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहां से देखिए OTP send होगा 2188-0602 तो देखिए यहां से जैसे मैंने OTP send कर आप यहां से OTP जाने लगा है तो देखिए यहां से आपको दिखाएगा you can register four members with one mobile number मतलब आए mobile number से चार जोनों का vaccination करा सकते हैं उनकी ID पर तो यहां से हमें करना है आप register पे क्लिक जैसे आप register member करेंगे तो देखिए यहां सबसे पहले माग रहा है फोटो ID प्रूफ तो फोटो ID प्रूफ में आपके क्या क्या लगा सकते हैं आधार कार्ड, driving license, pen card, passport और यहां से personal passbook आप इनमें से कुछ भी चीज़ एक verification लगा सकते हैं जो इसका होता है क्योंकि एक unique idea आपके पास होनी चाहिए तो यहां से हम आधार कार्ड ले लेते हैं आधार कार्ड सब के पास होता है आधार कार्ड लेने के बार यहां पर दिखिए हम आधार कार्ड नमबर लिख देंगे है जैन्ट नाइम टापने के बदेखिए यहां से जैंडल लेगा थोड़ा से स्क्रोल करेंगे स्क्रोल करने के बाद यहां से कह रहा है यह देट ऑप बर्त देखिए एज आधार कार्ट इन वाइवाई है मतलब जो फॉर्मिट यह है उसी पैटर्न में हमें यहां पर देना ह तो यहां पर देखिये जो date of birth है यहां पर year of birth लिखाए तो यहां के वल year डालना तो मैं year डाल देता हूं जो भी year है year डालने के बाद देखियों यहां से करेंगे register register करने बाद इस ओपर लिखा आ रहा है register successful हो चुका है इंडीजवर रेश्टर सक्सेस्फूली अब देखे यहां से एक भी डोस यहां पर अभी जो आपने बुक नहीं करिए तो यहां से हम इस दोस को बुक कर लेंगे तो यहां से आप धियान दीजिए यहां लिका है शट्ड्यूल इस वाली एरिया पर धियान देंगे आपको दि सब्सक्राइब करना चाहता हूं तो उसमें क्लिक करके मैं जो भी एरिया का पिन कोड है वह एंटर कर देता हूं यहां से कर देता हूं सर्ज जैसी मैं सर्च करूंगा तो देखे यहां पर अप्वाइंट खुल चुका है कि जो 18 अबफ है और 1844 प्लस अबफ है इन सब के ल और इस वाले में 18 साल के लिए 19 स्लॉट अबयेबल हैं और यहां पर 17 स्लॉट अबयेबल हैं दोनों स्लॉट यहां पर अब लेबल दिखा रहा है 16 तारिक की डेट में मतलब आज की डेट में दिखा रहा है और इससे बाकी की डेट में कोई भी slot अबलेबल नहीं है इसके नीचे देखेंगे जो CHC भूर बढ़ाला है वहाँ पर देखें लगातार 18, 18, 18, 18, 18 इसके लिए मतलब 16 तारिकोवी, 17 तारिकोवी, 18, 19, 20 इतने slot पके अबलेबल है तो आप इसके according जो slot चाहें वो कर सकते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है माली जी देखें जैसे मुझे ये कुंडा वाले लेना है तो यहाँ से यह वाला इस पर क्लिक करेंगे 19 वाले पर तैने यहाँ से दिखाए दर है Select timing अब आप चाहते हैं 10 वह से 11 वजे तक के बीच यहाँ पर appointment के लिए 11 से 12, 12 से 1 और 1 से 2 जो भी appointment के time आप चाहते हैं वो appointment time जी माली जी से हम चाहते हैं कि यहाँ पर 11 से 12 के appointment में चाहते हैं तो यहाँ से कर दीजी confirm और जैसी आप confirm करेंगे तो यहाँ पर आपका registration नमबर आ चुका है totally आप cover हो चुका है और यहाँ से अब आप इसे कर सकते हैं download आपका vaccination का जो slot है वो easily book हो चुका है और यहाँ से दीजिए जब भी आप vaccination ले जाए तो महाँ पर क्या चीज़ important होगी वो है secret code आप इस जगह देख सकते हैं आपको के वह लिए secret code याद रखना है आपको कुछ भी चीज़ की ज़ुरत नहीं है और आपका vaccination हो जाएगा तो देखिए यहाँ पर co-vaccine के लिए book हो आए अगर आप इसे COVID shield के लिए करना चाहते हैं आप इसे COVID shield के लिए कर सकते हैं अगर आप नीचे वाला point लेते हैं तो आप COVID shield के लिए कर सकते थे तो इस तरीके से करते हैं registration covid vaccination का प्लीज बताईए आप भी वीडियो कैसी लगी और कोई भी वीडियो में कन्फीज और नो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछे थैंक्यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए